dhebra पराठा की रेसिपी मैंने अपलोड की है। कम तेल में dhebra बनाने की ये रेसिपी बहुत ही खाने में टेस्टी होती है, बहुत ही हेल्दी है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ dhebra वड़ा की रेसिपी। तो खाने में बाहर से क्रंची और अंदर से सॉफ्ट, इसे ग्रीन चटनी के साथ आप खाएं या मीठी दही के साथ, बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसे थोड़ा सा मैं अलग तरीके से बनाऊंगी। इस प्रोसेस को फॉलो करके आप dhebra का पराठा भी बना सकते हैं। तो दो टेबलस्पून यहाँ पर मैंने देसी घी ले लिया है कढ़ाई में। इसमें डाल दूंगी थोड़े से बारीक कटे हुए हरी मिर्च, एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन को दरदरा कूट लिया है मैंने, आप चाहें तो इनका पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हैं। और दो टेबलस्पून के बराबर यहाँ पर सफ़ेद तिल ले लिया है। इनको भून लूँगी जब तक कि सफ़ेद तिल चटकने न लगे। जैसे ही सफ़ेद तिल यहाँ पर चटकने लगेगा तब मैं इसमें डाल दूँगी डेढ़ से दो कप के बराबर साफ़ करके बारीक काटा हुआ मेथी का पत्ता। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए नरम वाले मेथी के पत्तों को यूज़ करें, जिनकी डंठल एकदम नरम होती है, उस तरह के मेथी के पत्तों को लें। यहाँ पर एक कप के बराबर मैंने धनिया पत्ता डाल दिया है, इसे भी साथ में पका लूँगी। ज़रा सा नमक डाल दूँगी तो इससे पत्तों में से पसीना छूटने लगेगा, यानी कि मॉइस्चर अलग हो जाएगा और जल्दी ये सॉफ्ट हो जाएंगे। थोड़ी देर में पूरा का पूरा मॉइस्चर उड़ जाएगा और एकदम साग की तरह ये बनकर तैयार हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर आप मिक्सचर तैयार करेंगे तो इसका फ्लेवर dhebra में बहुत ही उठकर आएगा। इस तरीके से भी आप dhebra पराठा बना सकते हैं। तो जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक मैं चटनी बना लूँगी। तो यहाँ पर मैंने एक कप के बराबर धनिया पत्ता ले लिया है, साथ ही साथ ले लूँगी आधा कप के बराबर पुदीने के पत्ते, लहसुन की कलियाँ ले लूँगी, हरी मिर्च, अदरक, साबुत जीरा और नींबू का रस। नमक डाल दूंगी स्वाद अनुसार और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर गाढ़ी चटनी यहाँ पर बनाकर तैयार कर लेनी है। तो यहाँ पर हरी चटनी तैयार हो गई है। चलिए अब dhebra वड़ा बनाते हैं, जिसके लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है डेढ़ कप के बराबर मकई का आटा। बाइंडिंग के लिए यहाँ मैं डाल दूंगी एक कप के बराबर गेहूं का आटा। फिर मसाले डाल देने हैं, जैसे कि लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला। खट्टे मीठे फ्लेवर के लिए यहाँ पर मीठा फ्लेवर देने के लिए गुड़ का पाउडर डाल दूंगी। आप चाहें तो इसकी जगह चीनी भी डाल सकते हैं। और फिर यहाँ पर डाल देना है नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर डाल दिया है मैंने, काली मिर्च का पाउडर भी डाल दिया है। अब इसमें मैं मेथी के पत्तों को जिन्हें पका कर रखा था, ठंडे हो गए हैं, तो इन्हें डाल दूंगी और सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा करके दही डालूंगी और जब तक ये बंधने न लगे तब तक इसे गूँथ लेना है। फिर थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें और नरम आटा गूँथ कर तैयार कर लें। गरम मसाला रह गया था उसे डाल दिया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया। दही मैंने यहाँ पर मिक्स कर लिया है। अब थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालूंगी और नरम आटा गूँथ कर तैयार कर लूँगी। आटा तैयार हो जाए उसके बाद थोड़ा सा देसी घी से इसे नरम कर लेना है। दूसरी तरफ मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया है। आटा गूँथ कर हो जाए उसके बाद यहाँ पर मैंने आधा टीस्पून बेकिंग सोडा लिया है, उसे डालकर थोड़ा सा पानी डालकर एक्टिवेट कर लें और फिर आटे में अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। तो दही के साथ आने पर बेकिंग सोडा एक्टिवेट हो जाएगा और जब हम dhebra बनाएंगे, फ्राई करेंगे तो ये अंदर से बहुत ही फुले फुले और ऊपर से क्रंची बनेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए थोड़ा सा बेकिंग सोडा मैंने डाला, उसे पानी से थोड़ा सा एक्टिवेट कर लिया है। अब आटे में इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। तो हमारा जो आटा है dhebra वड़ा बनाए जाने के लिए तैयार है। तो थोड़ा-थोड़ा करके वड़ा लेना है। वड़ा बनाने से पहले हाथों को पानी से अच्छी तरीके से चिकना कर लें, जिससे कि आप dhebra वड़ा को आसानी से बना सकें। ये देखिए, ये इस प्रोसेस से dhebra वड़ा काफ़ी आसानी से बन जाते हैं। तो छोटी सी लोई लेनी है इस तरीके से। तो इस तरीके से पानी से थपथपाते हुए इसे चपटा कर लें और एक तरफ से पानी से हल्का सा गीला कर लें। अब इसे शेप देने के बाद एक तरफ से थोड़ा सा सफ़ेद तिल लेना है और उसे चिपका लेना है, जिससे कि ये दिखने में बहुत ही अट्रैक्टिव दिखेंगे। तो इस तरीके से सारे के सारे dhebra वड़ा तैयार कर लेने हैं। अब आंच को मीडियम फ्लेम पे रखते हुए तेल में इसे सुनहरा होने तक फ्राई कर लेना है। एक तरफ से थोड़े से सुनहरे हो जाए तो इन्हें पलट पक कर दूसरी तरफ से भी सुनहरा होने तक फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए इस तरीके से कुछ dhebra वड़ा फ्राई करके तैयार कर लें। आंच को लो से मीडियम फ्लेम पे ही रखना है और इसे दोनों तरफ से सुनहरा होने तक फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर ये इस तरीके से लो से मीडियम फ्लेम पे आप फ्राई करेंगे तो रंग भी बहुत सुंदर आएगा और साथ ही साथ अंदर से ये फुले फुले ऊपर से क्रंची खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे। ये देखिए यहाँ पर dhebra वड़ा बनकर तैयार हो गया है। आप इसका टेक्सचर यहाँ देख सकते हैं। हरी चटनी के साथ यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे। आप इसे चाहें तो शेजवान चटनी के साथ भी सर्व करें या खट्टी मीठी दही मसालेदार बना लें, उसके साथ सर्व करें। तो आप इस dhebra वड़ा की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करें अपने एक्सपीरियंस के बारे में। दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ भी इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगले एपिसोड में इसी तरह से एक और नई टेस्टी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.